धौलपुर में चंबल नदी में बहे छे बच्चे तीन ने धौलपुर भरतपुर पेजल योजना का तार पकड़ कर बचाई जान तीन की तलाश जारी धौलपुर जिले में चंबल की तेज बहाव में छे बच्चे बह गए सबी बच्चे पहाण वाले बाबा के उर्स में शामिल होने के लिए आये थे उर्स में शामिल होने के बाद परिवार के साथ सबी लोग चंबल नदी में नहा रहे थे नभी के तेज बहाव में अचानक एक बच्चा बहने लगा जिसे पकड़नी की चकर में छे बच्चे पानी में बह गए जिन में से तीन बच्चों को रैस्क्यू टीम ने बचा लिया और तीन की तलाश की जारी है कोटवाली रामकिशन यादव ने बताया कि मद्यप्रदेश और राजिस्तान से कुछ लोग पहाड़ वाले बावा के उर्स में शामिल होने के लिए आये थे उर्स में शामिल होने के बाद परिवार के साथ सभी लोग चम्मल नदी में नहा रहे थे कोटवेरा से छोड़े गए पानी के बाद धौलपूर में चम्मल नदी उफान पर है नदी के तेज बहाव में अचानक एक बच्चा बहनी लगा जिसे पकड़ने की चक्कर में छे बच्चे पानी में पह गई इनमें से तीन बच्चों ने धौलपूर भरतपूर पेजल य एडिशनल एसपी ओम प्रिकाश मेरा के साथ कोतवाल रामकेशन यादव लगातार सड़ चलाय हुए है गवालियर मुरेना और धौलपूर के रहने वाले हैं बच्चे घटना की बाद परिजनों से बाच्चित करते हुए एसपी ओम प्रकाश मेरा ने बताया कि बिजली की केवल पकड कर बचाए गए तीन बच्चे सहजाद उम्र 18 साल निवासी गौलियर गोलू उम्र 16 साल निवासी धौलपूर और इर्शाद उम्र 18 साल निवासी मुरेना को सकुषल बाहर निकाल लिया गया जबकि नदी के तीज बहाब में मुबारक उम्र 19 पुत्र अली निवासी बाड़ी बह गए है जिनके तलाश के लिए रैस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है पानी की मौटर के लिए डाले गई बिजली की केवल पकड़ कर बचाई जान नदी के तेज बहाब में बहे बच्चों में से रैस्क्यू कर निकाले गए तीन बच्चों ने ध